Hey there, welcome back to our channel NA classroom. आज के हमारे इस वीडियो का टॉपिक है केयरफुल। केयरफुल इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि केयरफुल ये जो वर्ड है इसका मतलब हिंदी में क्या होता है और केयरफुल हम कब कब यूज़ कर सकते हैं। सो केयरफुल ये जो वर्ड है इसको हम हिंदी में कहते हैं सावधान। सावधान मतलब कि सावधान रहें, कोई चीज़ से दूर रहें या फिर सतर्क रहें। सावधान रहने का मतलब होता है कि कोई भी चीज़ से दूर रहना या फिर सतर्क रहना या ध्यान से रहना, ध्यान से कोई काम करना, उस टाइम हम बोलते हैं केयरफुल। जैसे कि केयरफुल को हम आ, सिंपल तरीके से समझे तो केयरफुल को हम बोलते हैं making sure of avoiding potential danger, mishap और हार्म is called केयरफुल। मतलब कि अपने आप को पोटेंशियल डेंजर, खुद से जो आप खतरा उठाते हैं उससे केयरफुल रहना, उससे सावधान रहना, या दुर्घटना से या फिर कोई नुकसान से सावधान रहना, उस टाइम हम केयरफुल बोलते हैं, उसको हम केयरफुल बोलते हैं। इन शॉर्ट उसे हम केयरफुल कहते हैं। जैसे कि अगर आप कोई काम कर रहे हैं जो खतरे भरा है, जो आप खुद कर रहे हैं, तो उस टाइम हम बोल सकते हैं बी केयरफुल, सावधान रहें। या फिर कोई दुर्घटना हो और आप घर से बाहर जा रहे हैं तो उस टाइम आपके फैमिली मेम्बर भी कह सकते हैं आपको कि सावधान रहें, सावधानी से जाएं। या फिर आप कोई काम कर रहे हैं और वहाँ पे कोई नुकसान हो तो उस टाइम भी आपको कोई सलाह दे रहे हैं कि आप सावधानी से काम करें, ये नुकसान हो सकता है, या फिर आपकी लाइफ को या फिर आपको कुछ नुकसान हो सकता है, उस टाइम हम बी केयरफुल या केयरफुल वर्ड करके उनको संभालते और सहलाते हैं कि सावधानी से कोई भी काम बरतें।
सो आई होप आपको इस वीडियो का टॉपिक समझ में आया होगा और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक अपना ख्याल रखें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो पर। Good bye.